नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, छाती और गले में जमे कफ से एक दिन में राहत दिलाते हैं ये तीन चमत्कारी घरेलू उपाय। एक बार इस्तेमाल किया तो फिर नहीं होगी खांसी। यह है आज का टॉपिक आप सभी के लिए। आइए जानते हैं इस बारे में। खांसी चाहे जैसी भी हो, सूखी हो, तर हो, बलगम वाली हो या फिर तेज़ दवाओं के सेवन के कारण छाती पर कफ जम गया हो, तो अपनाने चाहिए ये घरेलू नुस्खे जो बिल्कुल सुरक्षित हैं और इन परिस्थितियों से आराम मिलता है। लंबे समय से चली आ रही खांसी आपको पूरी तरह से दुखी कर सकती है और जितनी जल्दी हो सके आप इससे छुटकारा पाने की सोचते हैं। खांसी सामान्यतः जुकाम और फ्लू का साइड इफेक्ट होती है, लेकिन यह एलर्जी, अस्थमा, एसिड रिफ्लक्स, शुष्क हवा और कुछ दवाओं के कारण भी हो सकती है। खांसी अत्यधिक पीड़ादायक और परेशान करने वाली हो सकती है, इसीलिए जो हम आपको बता रहे हैं इन युक्तियों को अपनाकर खांसी से जल्दी आप छुटकारा पा सकते हैं। बदलते मौसम में खांसी, जुकाम, बुखार जैसी बीमारियां होना बहुत ही आम बात है। जब खांसी, जुकाम और बुखार जैसी बीमारियां होती हैं तो इसके साथ एक बीमारी और होती है जो छाती और गले में बलगम जमने की बीमारी। गले में बलगम जमने से हमें श्वास लेने में तकलीफ महसूस होती है तथा यह अन्य कई बीमारियां उत्पन्न करती हैं। इस समस्या से छुटकारा पाने के लिए हमें दवाइयों का सेवन करना पड़ता है जो कि बहुत जल्दी असर नहीं दिखाती हैं। दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे छाती और गले में जमे कफ से एक दिन में राहत दिलाने वाले तीन चमत्कारी घरेलू उपाय। छाती और गले में जमे कफ के लिए घरेलू उपचार। शहद और नींबू। जी हाँ, नींबू के रस और शहद मिलाकर सेवन करने से छाती और गले में जमे कफ से बहुत जल्दी छुटकारा पाया जा सकता है, क्योंकि नींबू में सिट्रिक अम्ल होता है जो कफ को नष्ट करने में उपयोगी होता है। शहद और अदरक का प्रयोग। इस घरेलू नुस्खे का उपयोग करने के लिए एक चम्मच शहद में एक चम्मच अदरक का रस मिलाकर इसे थोड़ा गर्म कर लें और इसका सेवन करें, आपके लिए लाभकारी साबित होगा। काली मिर्च का प्रयोग। पाँच से छः काली मिर्च लेकर उन्हें बारीक पीस लें। अब एक गिलास पानी लेकर उस पानी में यह काली मिर्च का मिश्रण डाल दें और इसे अच्छी तरह गर्म करें। जब यह गुनगुना ठंडा हो जाए तो इसका सेवन करें। इससे छाती और गले में जमे कफ की समस्या से एक दिन में छुटकारा पाया जा सकता है। हर तरह के खांसी का इलाज बता रहे हैं हम आपको अद्भुत तरीकों के द्वारा। बनाने की विधि और सेवन का तरीका जान लीजिए। 250 मिलीलीटर दूध, 125 मिलीलीटर पानी, एक गांठ हल्दी का चूर्ण और ज़रूरत के अनुसार गुड़ भी डालकर सभी को एक बर्तन में डालकर उबालने के लिए रख दें और जब उबलते उबलते केवल दूध ही बाकी रह जाए तो इसे उतार लेते हैं। फिर इसे छान कर खांसी के रोगी को गुनगुना सा पिला देते हैं। इससे खांसी पूरी तरह से ठीक हो जाती है। खांसी दूर करने के अन्य घरेलू उपाय। 100 ग्राम जलेबी को 400 मिलीलीटर दूध में मिलाकर खाने से सूखी खांसी में लाभ मिलता है। दूध में पाँच पीपल डालकर गर्म करके इसमें चीनी मिलाकर रोजाना सुबह शाम पीने से खांसी ठीक हो जाती है। शहद का उपयोग करना खांसी को दबाने का और गले की खराश में राहत पाने का एक प्रभावशाली तरीका है। कई अध्ययनों में यह पाया गया है कि शहद न सिर्फ सामान्य तौर पर मिलने वाली खांसी की दवाओं के समान खांसी को कम करने में असरदार है, बल्कि कभी-कभी उनसे भी ज़्यादा प्रभावशाली होती है। शहद म्यूकस मेम्ब्रेन को आवरित करने और राहत पहुंचाने में मदद करती है। अगर खांसी के कारण सोने में परेशानी होती हो तो सोने के पहले शहद का सेवन करना बहुत लाभकारी हो सकता है। सूखी खांसी में पान के सादे पत्ते में एक ग्राम अजवाइन रखकर चबा चबा कर रस निगलने से सूखी खांसी मिटती है। केवल अजवाइन एक दो ग्राम खाकर ऊपर से गर्म पानी पीकर सो जाने से सूखी खांसी तथा दमा और श्वास रोग में शीघ्र लाभ होता है। फेफड़ों के रोगों में अजवाइन का प्रयोग करने से कफ की उत्पत्ति कम होती है। अजवाइन का सेवन कफ नष्ट करके फेफड़े मजबूत करता है एवं छाती के दर्द में लाभ पहुंचाता है। 25 ग्राम अलसी यानी कि तीसी को कुचलकर 375 ग्राम पानी में औटाएं। जब पानी एक तिहाई यानी कि 125 ग्राम रह जाए तो उसे मल छान कर 12 ग्राम मिश्री मिलाकर रख लें। उसमें से एक चम्मच भर काढ़ा एक एक घंटे के अंतर से दिन में कई बार पिलाएं। इससे बलगम छूट जाता है। जब तक छाती साफ न हो इसे पिलाते रहें, आपको लाभ नजर आने लगेगा। जी हाँ दोस्तों, तो ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ते हैं एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।